सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं BHU के बारे में। जब मैंने इस चैनल पर वीडियो बनाई थी दिल्ली university का कंप्लीट review, तो उस पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि भाई नेक्स्ट वीडियो BHU पर होनी चाहिए, और मतलब बिल्कुल ऑर्डर ही था students का कि भाई होनी चाहिए, मतलब होनी ही चाहिए। तो मुझे लगा कि चलो यार आपका हुक्म सर आंखों पर। तो <laughs> तो आज की जो वीडियो है हमारी BHU पर है, और इत्तेफाक से कुछ दिन पहले मैं BHU गया भी था और पहली बार ही गया था। तो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा BHU के अंदर, वो एक्सपीरियंस भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको एक प्रॉपर इंसाइट मिलने वाली है BHU की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं हमारे Campus safari intro के साथ। सो, इस वीडियो के अंदर हम लोग स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। सबसे पहले BHU कब एस्टेब्लिश की गई, तब से लेकर अब तक कितने डिपार्टमेंट्स इसके अंदर ऐड हुए हैं, कितने students पढ़ाई करते हैं, फीस स्ट्रक्चर क्या है, Placement क्या है, इसके अलावा Admission प्रोसीजर क्या है, हर चीज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो BHU जो है एस्टेब्लिश की गई थी 1916 में। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 100 साल से भी ज़्यादा का समय हो चुका है BHU का एस्टेब्लिश हुए। तो 1916 के अंदर एस्टेब्लिश की गई थी और किया था पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने। और जो students हैं BHU के काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं पंडित मदन मोहन मालवीय जी की। जब मैंने उनसे बात की तो ये जो चीज़ थी उनके बात करने से झलक रही थी। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो BHU के अंदर आज तक, आज के टाइम पर पाँच डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स आते हैं, इंक्लूडिंग IIT BHU। आपने सुना होगा नाम IIT BHU का, तो BHU के Campus के अंदर ही आती है IIT BHU। इसके अलावा 16 डिफरेंट स्ट्रीम्स हैं, मल्टीपल कोर्सेज हैं। इसके अलावा 141 डिपार्टमेंट्स हैं। तो आप आइडिया लगा सकते हो यार BHU कितना बड़ा बड़े एरिया के अंदर है कि 141 डिपार्टमेंट्स हैं। और जब मैं भी गया था तो भाई ई रिक्शा में हम लोग बैठे हुए थे और एरिया जो है वो खत्म ही नहीं हो रहा था, इतना बड़ा BHU का Campus है। तो 141 वहाँ पर आपके डिपार्टमेंट्स आते हैं। इसके अलावा एक कॉन्स्टिट्यूएंट वुमेन College है, तीन कॉन्स्टिट्यूएंट स्कूल्स भी हैं, स्कूल्स भी है BHU के अंदर। इसके अलावा 40,000 students आज के टाइम पर BHU के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं, 2000 टीचर्स हैं, 7000 नॉन टीचिंग स्टाफ है। इसके अलावा 48 डिफरेंट कंट्रीज़ के students आज के टाइम पर BHU के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक सुना आपने। <laughs> इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि किन किन स्ट्रीम्स के अंदर डिफरेंट कोर्सेज हैं, तो देखिए यहाँ पर ह्यूमैनिटीज़ है, सोशल साइंस है, टेक्नोलॉजी है, मेडिसिन है, साइंस है, फाइन आर्ट्स है, परफॉर्मिंग आर्ट्स है। तो इस तरह के अलग अलग स्ट्रीम्स के अंदर डिफरेंट कोर्सेज है BHU जो आपको ऑफर करता है। अब अगर मैं बात करूँ BHU के अमेजिंग फैक्ट्स की, तो आप लोग कहोगे यार अभी तुमने क्या बताया था, अभी भी तो अमेजिंग फैक्ट्स ही बताए थे, लेकिन नहीं, अब आते हैं यहाँ पर असली अमेजिंग फैक्ट्स। <laughs> तो अगर मैं बात करूं BHU के सबसे बड़े और सबसे अमेजिंग फैक्ट की, तो सबसे बड़ा अमेजिंग फैक्ट यही है कि BHU is the largest student residential university in Asia. यानी कि BHU के अंदर इतने ज़्यादा हॉस्टल्स हैं जितने ज़्यादा हॉस्टल एशिया के किसी भी university, किसी भी College के अंदर नहीं है। तो बेसिकली BHU के अंदर 40,000 students पढ़ाई करते हैं और 40,000 में से 18 से 20,000 ऐसे बच्चे हैं जो BHU campus के अंदर ही रहते हैं, उनके हॉस्टल्स में ही रहते हैं। तो अगर आप रेशो भी निकालेंगे चालीस हज़ार बीस हज़ार की, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा। अगर मैं कंपेयर करूँ इस रेशो को मान लीजिए दिल्ली university किसी College के साथ, और हम कंपेयर कर सकते हैं कि यहाँ पर रेशो की बात है, तो College के अंदर दिल्ली university के मान लीजिए पाँच हज़ार बच्चे पढ़ाई करते हैं और उनके हॉस्टल की सीट कितनी होती है, सिर्फ और सिर्फ 200 सीट्स। तो यहाँ पर आप रेशो देख लीजिए और BHU के अंदर आप रेशो देख लीजिए, चालीस हज़ार बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, बीस हज़ार हॉस्टल्स के अंदर ही रह रहे हैं। तो कितना बड़ा लार्ज स्केल पर एरिया बनाया गया है BHU का, आपको एक आइडिया लग जाएगा।
और ये फैक्ट सिर्फ मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप गूगल पर रिसर्च कर लीजिए, देख लीजिए, आपको हर जगह पर ये जो फैक्ट है वो स्थापित मिल जाएगा, राइट। स्थापित, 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 राइट। <laughs> राइट। इसके बाद अगर हम बात करूँ तो देखिए BHU कब एस्टेब्लिश की गई थी 1916 के अंदर, यानी कि 100 साल हो चुके हैं। तो जब 100 साल हुए ईयर 2016 के अंदर, तो आरबीआई ने 10 रुपी का जो कॉइन पब्लिश किया था उसके अंदर BHU की जो फोटो थी वो वहाँ पर थी, जो आपको फिलहाल स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो ये भी एक BHU का अमेजिंग फैक्ट है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो आपने एक वर्ड सुना होगा एनआईआरएफ, यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। ये गवर्नमेंट की बॉडी होती है जो हर साल अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ को, अलग अलग कॉलेज को रैंक करती है। तो BHU जो है पिछले छः सात सालों से रैंक थर्ड पर ही आ रहा है, यानी कि ईयर 2017 के अंदर, 18 के अंदर, 19, 20, 21 के अंदर थर्ड रैंक पर ही था। लेकिन 2022 के अंदर वो थोड़ा सा पीछे होकर के सिक्स रैंक पर आ गया है, लेकिन वो कोई फर्क नहीं पड़ता है, नेक्स्ट ईयर हो सकता है वो फिर से थर्ड या सेकंड रैंक पर आ जाए। तो जो गवर्नमेंट बॉडी है एनआईआरएफ, उसने भी इस भाई बोल दिया है कि BHU जो है वो हमेशा टॉप टेन के अंदर ही रहने वाला है। तो नो डाउट BHU जो है काफ़ी बढ़िया है। <laughs> इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो एक थोड़ा अलग तरह का फैक्ट है और जो मतलब मैंने खुद ने फील किया है। तो जब मैं BHU गया तो मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट से बात की BHU की, तो मुझे एक चीज़ वहाँ पर पता चली कि जितने बच्चे हैं जिन्होंने BHU एस्टेब्लिश की, की थी पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने, वो उनकी सच में दिल से रिस्पेक्ट करते हैं। अगर मैं कंपेयर करूँ किसी दूसरी university के साथ तो वे बच्चों को पता भी नहीं होता किसने एस्टेब्लिश की थी या फिर कौन था फाउंडर, तो किसी को नहीं पता होता। लेकिन यहाँ पर सच में बच्चे काफ़ी दिल से रिस्पेक्ट कर रहे थे। जब भी वो बात कर रहे थे तो उसके अंदर उनका जो नाम है वो बार बार वो लोग बोल रहे थे। तो इसी से एक चीज़ सही साबित हो जाती है यार बच्चे जो है वो सच में रिस्पेक्ट करते हैं उनके फाउंडर की। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो देखिए जब मैं BHU में था तो मैंने वहाँ का जो कल्चर देखा कि भाई वहाँ पर एक, एक स्पोर्ट है जिसको बोलते हैं वीटी, विश्वनाथ टेम्पल। तो BHU के अंदर ही वो पूरा पूरा मंदिर है, तो बाहर से भी लोग आते हैं उस मंदिर के अंदर, BHU के students भी जाते हैं, वहाँ पर कुछ खाने पीने की चीज़ें भी होती हैं। तो एक स्पोर्ट है वीटी कि भाई सब लोग वहाँ पर आ जाएंगे, बात बात करेंगे, मस्त आराम से students बैठे रहते हैं। तो जो वहाँ का कल्चर है कि भाई विश्वनाथ टेम्पल वहाँ पर है, लोग आते वहाँ पर घूमने के लिए भी आते हैं, देखने के लिए भी आते हैं, और students का जो एनवायरनमेंट है, जो कल्चर है, वो वहाँ पर अब तक हम बोल सकते हैं कि यार वहाँ पर अब तक वो बचा हुआ है। बाकी अगर university में देखोगे तो जो ट्रेडिशन होता है, वो जो कल्चर होता है वो नहीं होता है, लेकिन BHU के अंदर एक अलग तरह का ट्रेडिशन, एक अलग तरह का कल्चर आपको देखने को मिलेगा। और इसका रीज़न ये हो सकता है कि BHU जो है, यानी कि जो बनारस है, वाराणसी है, वो आप बोल सकते हो कि एक रिलीजन का, एक ट्रेडिशन का एक हॉटस्पॉट है, और आप बोल सकते हो कि कैपिटल है, राइट। तो हो सकता है इस वजह से वो चीज़ जो है BHU के अंदर आई हो, ये भी हो सकता है रीज़न। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो BHU के अंदर एक साउथ Campus भी है जो कि मिर्ज़ापुर की तरफ है। इसके अलावा देखिए BHU के अंदर आईआईटी तो आपको पता चल ही गया है। आईआईटी के साथ साथ BHU के अंदर एक मेडिकल College भी है जिसका नाम है आईएमएस, जो कि एम्स से सर्टिफाइड है। एम्स से सर्टिफाई कर दिया कि भाई अच्छा College है, तो आईएमएस जो है वो भी BHU के अंदर है। इसके अलावा BHU के अंदर एक काफ़ी बड़ा एक हॉस्पिटल भी है जिसका नाम है श्री सुंदरलाल हॉस्पिटल, राइट। तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हॉस्पिटल है जो कि BHU के अंदर ही है। और इसके अलावा BHU के अंदर एक सीसीडी भी है। <laughs> तो BHU के अंदर भाई क्या नहीं है आप मुझे बताइए। एक सीसीडी भी है जहाँ पर सब्सिडी प्राइसेस पे students को अलग अलग चीज़ें मिल जाती हैं। तो भाई BHU के students को सीसीडी में बैठना है, सीसीडी में मस्त आराम से चिल करके बैठ सकते हैं।
चलिए अब बात करते हैं कुछ अलग फैक्ट्स की, जैसे कि फीस स्ट्रक्चर क्या है, Placement क्या है, कोर्सेज कौन-कौन से हैं, Admission प्रोसीजर क्या है, उस पर हम लोग अब आ जाते हैं। तो अगर मैं बात करूं BHU कौन-कौन से कोर्सेज आपको ऑफर करता है, तो देखिए BHU से आप बीए के कोर्सेज कर सकते हो, आप बीकॉम वगैरह कर सकते हो, आप बीएससी कर सकते हो, आप जो परफॉर्मिंग आर्ट है वो कर सकते हो, आप फाइन आर्ट जो वो, वो कर सकते हो। तो बहुत सारे डिफरेंट यहाँ पर कोर्सेज हैं। अब मैं आपको एक बार लैपटॉप की स्क्रीन दिखाता हूँ और उसके अंदर आपको एक एक कोर्सेज आप अच्छे से देख लीजिएगा कि कौन कौन से कोर्सेज आपको अंडर ग्रेजुएशन में मिल रहे हैं, कौन कौन से कोर्सेज आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में मिल रहे हैं, उसको आप अच्छे से देखिए। फिर हम नेक्स्ट स्टेप पर आते हैं। सो, हमने अभी यहाँ पर ओपन की हुई है B H U online dot in, जो कि BHU की वेबसाइट है, वो हमने यहाँ पे ओपन की है, राइट। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो अंडर ग्रेजुएशन के अंदर यहाँ पर कितने सारे कोर्सेज हैं। अगर आप बीए करना चाहते हो, B A honours in arts है, B A honours social science है, बी कॉम ऑनर्स है, B com honours, honours financial marketing management है, बी एस सी एग्रीकल्चर वगैरह है। यहाँ पर आप बैचलर ऑफ वेटनरी साइंस भी आप कर सकते हो, बी एल एल बी है, एल एल बी है, इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन भी है। फिर आप देखते हो कितने सारे यहाँ पर ये कोर्स है जो कि आपके सारे के सारे आप बोल सकते हो कि bachelor in performing arts and bachelor in fine arts है, ये सारे सारे यहाँ पर कोर्सेज आ जाते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे हैं, डांस है, कथक है, भरतनाट्यम है, वोकल्स है, काफ़ी सारे हैं, राइट। फिर इसके अलावा आप देख सकते हो वोकेशनल कोर्सेज भी यहाँ पर कुछ है, रिटेल एंड लॉजिस्टिक मैनेजमेंट हो गया, hospitality and tourist tourism management हो गया, डिजाइनिंग एंड इवेंट मैनेजमेंट है। तो इस तरह के जो वोकेशनल कोर्सेज है ये भी आपको ऑफर कर रहा है BHU. इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो फिर अगेन यहाँ पर भी कुछ वोकेशनल है, प्लस आपको यहाँ पर <clears throat> बीएड के अंदर लैंग्वेज है, हिंदी इंग्लिश संस्कृत है, बीएड आप कर सकते हो, काफ़ी सारे बीएड के यहाँ पर कोर्सेज है। तो ये जो कुछ कोर्सेज है ये आपको BHU ऑफर करता है। और यहाँ पर ये भी आप देख सकते हो BSc in mathematical groups, maths groups भी है और BSc in bio group भी है, यानी कि पीसीबी के students के लिए भी और पीसीएम के students के लिए भी यहाँ पर ऑप्शंस हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आर्ट्स के लिए, बल्कि आपके साइंस है, साइंस स्ट्रीम से भी हो या फिर आप कॉमर्स से हो तो उससे उसके लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर है। लेकिन अगर मैं बात करूँ कि मान लीजिए आप एक मास्टर डिग्री करना चाहते हो, आप फिलहाल अंडर ग्रेजुएशन आपने कर ली है, तो देखो मास्टर डिग्री के लिए यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, काफ़ी ज़्यादा। सबसे अलग तो आप यहाँ पे देख सकते हो फॉरेन लैंग्वेज कोर्सेज कितने सारे हैं, एम इन अरेबिक है, English, French, German, Nepali, Persian, तो काफ़ी सारे जो फॉरेन लैंग्वेज कोर्सेज है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और बाकी जो अंडर ग्रेजुएशन लेवल पर जो आपके सारे के सारे कोर्सेज थे उसके ही मोस्टली जो कोर्सेज हैं वो आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एम ए, बाकी आप ये लैंग्वेजेस के अंदर कर सकते हो। तो आप सारे के सारे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा। एम ए इन हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, सोशोलॉजी है, सोशल वर्क है। इसके अलावा एम एस सी भी देख सकते हो, फिजिक्स केमिस्ट्री है, <clears throat> जूलॉजी है, जियोलॉजी है, बोटनी है, कंप्यूटर साइंस है, बायोकेमिस्ट्री है। तो बहुत सारे M S C, M A ये कोर्सेज भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो मोस्टली कोर्सेज आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको देखने को मिल जाएंगे। और मैं ये बोल सकता हूँ कि शायद पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए हो सकता है BHU और भी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पर कोर्सेज ऑप्शन जो है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा अंडर ग्रेजुएशन के कंपैरिजन में। तो यूजी के अंदर तो काफ़ी कम थे, लेकिन पीजी के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ आगे।
सो देखिए, अब आपको पता चल चुका है BHU के अंदर कौन कौन से कोर्सेज ऑफर होते हैं। अब बात करते हैं कि BHU का Admission प्रोसीजर क्या है। तो मैं बात कर रहा हूँ बेसिकली अंडर ग्रेजुएशन के पर्सपेक्टिव से। तो पहले BHU के अंदर उनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम होता था, उसके बेसिस पर Admission हुआ करते थे। BHU का आपने फॉर्म फिल किया, फिर आपने BHU का टेस्ट दे दिया। पहले ऐसा होता था, राइट? अभी नहीं, अभी चेंज हो चुका है। तो अभी जो है बेसिकली अभी क्या हो गया कि BHU जो है वो CUET के अंडर आ चुका है। एक नया एंट्रेंस एग्जाम गवर्नमेंट ने बनाया था CUET, जिसके अंदर देश भर की अलग अलग सेंट्रल university उसका पार्ट बन गई थी, जिसके अंदर दिल्ली university भी है, BHU भी है, जेएनयू भी है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो BHU जो है वो CUET के अंडर आ चुका है। तो अगर आपको Admission लेना है भाई CUET के यूजी कोर्स के अंदर अंडर ग्रेजुएशन में, तो सबसे पहला स्टेप आपका होगा कि आपको CUET का फॉर्म फिल करना होगा, जो कि फॉर्म सभी आए हुए हैं जो मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो CUET का फॉर्म आपको फिल करना है। CUET का फॉर्म फिल करने के बाद फिर CUET का एग्जाम होता है, और CUET का जब एग्जाम होता है उसी के आसपास BHU के फॉर्म्स भी आ जाते हैं, तो फिर आपको BHU का फॉर्म भी फिल करना होता है। फिर उसके कुछ टाइम के बाद आपका जो रिजल्ट है CUET का वो आ जाता है, और उस CUET के स्कोर्स के बेसिस पर आपको पता चलता है कि आपको BHU के अंदर Admission मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है। तो ये स्टेप्स है अभी BHU के अंदर Admission लेने के। बाकी जो IIT BHU है उसके अंदर आपका जो जिस तरह से IIT के अंदर Admission होते हैं जेई वगैरह से वैसे ही Admission होंगे। ये मैं आपको जनरल अंडर ग्रेजुएशन की जो Admission प्रोसीजर है वो आपको बता रहा हूँ। मैं फिर से एक बार रिकॉल कर देता हूँ। CUET का आपने फॉर्म फिल किया, फिर CUET के टेस्ट हो रहे हैं, उसी वक्त पर आपका BHU का आपका जो फॉर्म है वो आपने फिल कर दिया। फिर उसके बाद आपकी काउंसलिंग होगी, मेरिट लिस्ट आएगी, आपको पता चलेगा कि BHU के अंदर आपका Admission आपके CUET के स्कोर्स पर हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो ये कुछ स्टेप्स है BHU के अंदर Admission लेने के। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं BHU का फीस स्ट्रक्चर क्या है। तो भाई इतना कम फीस स्ट्रक्चर है BHU का कि आपको जो है पूरे एक साल दो से तीन हज़ार रुपये ही देने पड़ते हैं, आपका पूरा एक साल कंप्लीट हो जाता है। डीयू के अंदर भाई काफ़ी सारे College के अंदर आठ हज़ार है, पंद्रह हज़ार है, बीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, मुझे यही फीस कम लगती थी। लेकिन BHU की जब मैंने फीस देखी तो ये तो बहुत ही कम थी। तो मान लीजिए आप कोई भी सिंपल कोर्स कर रहे हो, आपको दो से तीन हज़ार की फीस लगने वाली है पूरे एक साल की। लेकिन मान लीजिए जैसे आप बी एल बी वगैरह कर रहे हो तो वहाँ पर आपकी जो फीस है वो वहाँ पर साठ हज़ार फीस है। तो कुछ कोर्सेज की बहुत ही नॉर्मल है, एक दो कोर्सेज है जहाँ पर आपको थोड़ी ज़्यादा फीस देखने को मिलती है। इसके अंदर भी देखिए BHU के फीस स्ट्रक्चर के अंदर तीन डिफरेंट चीज़ें हैं। एक है रेगुलर फीस, इसके बाद है पेड सीट्स की फीस, और उसके बाद है स्पेशल कोर्सेज की फीस। अब मैं आपको तीनों चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद लैपटॉप की स्क्रीन पर दिखाऊंगा कि एग्जैक्ट फीस क्या है। तो देखिए रेगुलर फीस जो है वो बेसिकली आपकी एक कोर्स की फीस है, एक साल की कितनी रेगुलर सिंपल जो आपकी फीस होती है वो है, वो बहुत ही नॉर्मल होती है, दो से तीन हज़ार रुपये। दूसरी है पेड सीट्स की फीस। पेड सीट्स का मतलब ये नहीं कि भाई कोई भी पैसे दे करके Admission ले सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मान लीजिए एक आ, किसी कोर्स के अंदर सौ सीट्स है, हंड्रेड सीट्स है, राइट। तो हंड्रेड में से फिफ्टीन परसेंट जो होंगी, हंड्रेड के अलावा सौ सीट जो है वो तो नॉर्मल मेरिट बेस्ड Admission ही होंगे, लेकिन जो बाकी जो फिफ्टीन परसेंट सीट्स होंगी हंड्रेड के अलावा, यानी कि जो एक सौ पंद्रह तक सीट होंगी, सौ से लेकर एक सौ पंद्रह तक, वो रिजर्व होती है, उनकी फीस थोड़ी सी ज़्यादा लगती है। अगर आप उन सीट्स पर Admission लेना चाहते हो तो आपके रैंक जो है वो भी सौ से लेकर एक सौ पंद्रह के बीच ही आने चाहिए। अगर आपके वो रैंक्स आए हैं तो आप थोड़े से पैसे देकर के वहाँ पर उन सीट्स पर Admission ले सकते हैं, लेकिन ये भी पूरी तरह से मेरिट बेस्ड ही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या फीस स्ट्रक्चर है, आपको प्रॉपर स्क्रीन पर दिखने वाला है, उनकी जो वेबसाइट है वो मैं ओपन करके दिखाऊंगा, तो उसको आप एक बार ज़रा ध्यान से देखिए। सो, अभी मैंने फिर से BHU की जो वेबसाइट है वो ओपन की और वहाँ से मैंने BHU की बुलेटिन ओपन कर ली है, राइट। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे Fee structure of Banaras Hindu University, right. तो यहाँ पर लिखा हुआ है। अब देखो, अगर मैं फीस स्ट्रक्चर की बात करूँ तो काफ़ी कम फीस है BHU की। जैसे आप B A honours in social sciences कर रहे हो तो यहाँ पर सिर्फ दो हज़ार रुपये फीस है, नाइनटीन एटी टू इतनी ही फीस है। बाकी ये पेड सीट होती है फिफ्टीन परसेंट समथिंग, तो वहाँ पर ये पेड students को ही देना पड़ता है, ये अलग फीस है। बाकी आपको दो हज़ार फीस ही आपको देनी पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो social sciences with one practical again दो हज़ार रुपये फीस है। तो मोस्टली कोर्सेज की आप यहाँ पर देख पा रहे हो दो दो हज़ार रुपये फीस है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे कोर्सेज भी है जहाँ पर आपको साठ हज़ार फीस भी देनी पड़ती है, जैसे कि लगा, लगा लीजिए आप यहाँ पर बी एल एल बी लिखा हुआ है, ठीक है। तो बी एल एल बी की जो फीस है, रेगुलर फीस आपकी बाईस सौ वो तो लगेगी ही लगेगी, और यहाँ पर पेड सीट, सीट कोई है नहीं। इसके अलावा जो स्पेशल कोर्स फीस है वो आपको साठ हज़ार पर एनम देनी पड़ेगी। तो आप समझ सकते हो कि साठ हज़ार आपकी जो फीस है वो आपको बी एल एल बी के अंदर देखने को यहाँ पर मिल रही है। इसी तरह से अगर मैं बीकॉम ऑनर्स की बात करूँ और अगर मैं BCom honours in F M M की बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको जो स्पेशल कोर्स फीस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। बाकी कोर्सेज की आपको वही फिर दो दो हज़ार रुपये, डेढ़ डेढ़ हज़ार रुपये इतनी फीस यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो मतलब इतना ज़्यादा कोई फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर नहीं है। अगर मैं दिल्ली university की कंपेयर करूँ तो डी यू के अंदर जनरल फीस आपकी लगभग लगभग ग्यारह बारह हज़ार के आसपास होती है एवरेज फीस, राइट। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो परफॉर्मिंग आर्ट्स वगैरह है, जिसके अंदर north classical, Indian classical vocal है, तबला है, सितार है, वोलन है, फ्लूट है, ये सारी जो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। इनकी फ़ीस भी आप देख सकते हो दो दो हज़ार रुपये फ़ीस है, कोई इसके अंदर कोई एडिशनल चार्जेस नहीं है। तो इतनी ही फीस आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो BHU अगर आप सोचोगे तो सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल university आपके लिए हो सकता है। बस आप बी एल बी के लिए यहाँ पर आपको थोड़ी सी ज़्यादा फीस देखने को मिलेगी। बाकी सभी कोर्सेज़ की आपको इतनी ही फीस देखने को यहाँ पर मिलती है। और वोकेशनल कोर्सेज़ की अगर मैं बात करूँ तो वोकेशनल कोर्सेज़ के अंदर भी यहाँ पर स्पेशल कोर्स की फीस है, तेरह तेरह हज़ार है, छब्बीस हज़ार है किसी के अंदर। तो ये भी ठीक ठाक है, लेकिन एल बी की थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इस तरह का जो फीस स्ट्रक्चर है वो आपको BHU के अंदर देखने को मिलता है। आप एक काम कर सकते हो, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर रोक दिया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चाहे आप B S C in maths maths group के अंदर हो, प्रैक्टिकल दे रहे हो तो तीन हज़ार रुपये आपकी फ़ीस है, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे, राइट। बायोलॉजी के अंदर भी आपकी तीन हज़ार रुपये फीस है, तो ये भी आप देख पा रहे होगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको एक आइडिया रहे हमेशा और आप इसको सेव रख सको, राइट। मैं इसे थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, तो आप यहाँ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड then इसके बाद आप ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आपको फीस स्ट्रक्चर जो है एक बार आइडिया लग गया होगा BHU का। सो, देखिए अभी आपको BHU का जो फीस स्ट्रक्चर है वो भी आपको बहुत ही क्लियरली समझ आ गया होगा कि भाई क्या फीस स्ट्रक्चर है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं BHU के प्लेसमेंट्स की। तो देखिए प्लेसमेंट्स एक्सप्लेन करना इतना आसान काम नहीं है, और वो क्यों नहीं है, क्योंकि देखिए BHU के अंदर डिफरेंट कोर्सेज हैं, यहाँ पर आईआईटी भी है, यहाँ पर भाई फाइन आर्ट्स वाले कोर्सेज भी है। तो कोई एक नंबर बताना इतना आसान काम नहीं है कि भाई ये वाला नंबर है, ये Placement है, ये हाईएस्ट है, ये एवरेज है, इतना आसान काम नहीं है। लेकिन अगर मैं आपको वैसे बताऊं तो अभी IIT BHU की काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ भी आ रही है कि अभी जो पैकेज गया है IIT BHU का दो हज़ार तेईस का ही वो one point two C R तक चला गया है, वो है IIT BHU का। लेकिन भाई सभी बच्चे आईआईटी के अंदर नहीं पढ़ाई करते हैं, सभी सिंपल कोर्सेज भी करते हैं। तो जो नॉर्मल कोर्सेज है उनका जो Placement है वो यहाँ पर लगभग twenty two twenty three L P के आसपास हाईएस्ट चला जाता है और एवरेज पैकेज आपको seven L P A, six L P इतना आपको देखने को मिल जाता है।
जो कि रिपोर्ट्स है, राइट। तो इस तरह का आपको डिफरेंट कोर्सेज पे डिपेंड करता है यार कि किस कोर्स में आप पढ़ाई कर रहे हो, उस पर डिपेंड करता है कि क्या Placement आपको मिलेगी, राइट। तो ऐसा एक नंबर बता पाना बहुत ही मुश्किल है कि मैं एक नंबर आपको बोल दूं कि पूरे BHU की ये हाईएस्ट Placement है, जो आईआईटी के बच्चों को Placement मिल रही है वो सभी बच्चों को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो इस तरह के आपको नंबर्स यहाँ पर Placement के देखने को मिलते हैं जो मैंने अभी जस्ट आपको बताए हैं। इसके अलावा अगर मैं फेस्ट कल्चर की बात करूँ, exposure की बात करूँ, तो exposure BHU के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट तरह का है। वो किस तरह का है कि जब मैं BHU के बच्चों से बात कर रहा था तो उन्होंने मुझे एक चीज़ बताई कि जैसे यहाँ पर काफ़ी स्कॉलर लोग हैं, काफ़ी विद्वान लोग बैठे होते हैं। आप कहीं नुक्कड़ पर बैठ करके चाय पी रहे हो और आपको पता ही नहीं चलता है भाई जो मेरे साथ में बैठा हुआ है कोई पद्मश्री है, पद्म भूषण है, इस तरह के लोग आपको अक्सर मिल जाते हैं। इसके अलावा जैसे कि कबीरदास जो जी जो हैं वो बनारस से ही थे, तो उनका कबीर चौराहा है, कबीर मठ वहाँ पर है, तो आसपास ही है। तो जो कल्चर वहाँ का है ना, जो ट्रेडिशन है, वो आपको BHU के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरह का exposure जो है BHU के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको मिलता है। इसके अलावा बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, जब स्पीकर सेशंस होते हैं तो काफ़ी विद्वान लोग वहाँ पर आते हैं स्पीकर सेशंस के अंदर, आप आराम से उनसे बात कर सकते हो, उनसे मिल सकते हो। इसके अलावा काफ़ी सारे जो फेस्ट होते हैं, उनके फेस्ट का नाम है बेसिकली काशी यात्रा, जो कि IIT BHU organise करता है। तो काशी यात्रा जो है उसका भी काफ़ी ज़्यादा बजट होता है, काफ़ी बड़े बड़े सिंगर्स आते हैं। तो उस तरह का जो exposure है वो भी आपको BHU के अंदर देखने को मिलता है। आपको इवेंट्स देखने को मिलेंगे जो कि मोस्टली सभी College के अंदर होते हैं, दिल्ली university के अंदर भी होते हैं, BHU के अंदर भी होते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग जो exposure है वो इसलिए मिलता है क्योंकि BHU की एक बहुत रिच हिस्ट्री रही है। वहाँ पर जो आसपास जिन लोगों के घर हैं वो ऐसे लोग हैं जिनको हम किताबों के अंदर पढ़ते हैं। तो वो जो exposure है भाई वो आपको किसी दूसरे शहर के अंदर, दूसरी सिटी के अंदर नहीं मिल सकता है, जो BHU के अंदर आपको मिल सकता है, क्योंकि वो जो लोग हैं जिनको हम किताबों में पढ़ रहे हैं भाई वो हमारे आसपास के ही लोग आपको देखने को मिलेंगे। या तो वो लोग अब जा चुके हैं या फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अभी भी हैं और जो हमारे साथ बैठ सकते हैं, बात कर सकते हैं, उनको भी हम किताबों में पढ़ते हैं। तो वो जो कल्चर है वो एक बहुत ही रिच कल्चर है, रिच हिस्ट्री है, तो BHU के अंदर आपको देखने को मिलेगी। और आपको पता ही होगा अगर मैं बनारस की बात करूँ, वाराणसी की बात करूँ, तो बनारस जो है वो पूरे दुनिया की, मैं इंडिया की बात नहीं कर रहा, पूरी दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक है। ये भी आप गूगल कर सकते हैं। बाकी जब मैं बनारस गया था तो मैंने प्रॉपर एक व्लॉग शूट किया था, तो उसके अंदर बहुत ही अलग चीज़ थी। मतलब एक तो घाट वाला बनारस है जहाँ पर सारे सारे घाट है, वो बहुत अलग बनारस है। एक BHU वाला बनारस है तो वो बहुत अलग बनारस है। तो मैंने पूरा जो दूसरा बनारस है उसको मैंने पूरी तरह से एक्सप्लेन किया है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी I hope आपको एक बढ़िया इंसाइट मिल गई होगी BHU की। अगर आपको कुछ और भी जानना है, कुछ और आप जानने के इच्छुक है, बता दीजिए। और ये बता दीजिए कि नेक्स्ट वीडियो आप किस university पर, किस College पर चाहते हैं, हम उसी College उसी university पर नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, एक छोटी सी यही बस रिक्वेस्ट है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।